हलो फ्रेंड्स मैं अमेबारी आपका दोस्त और आपका होस्ट और आज मैं New India Classified Jobs Updates में लेकर आया हूँ आपके लिए ICIC Bank की Jobs जिसमें आपको every month 14-15,000 up to salary मिलेगी तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं और इस वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आपसे request करूँगा कि आप हमारे इस चैनल को subscribe करें और हमारे bell icon को प्रेस करें ताकि हर आने वाली नई jobs, updates और इस चैनल की जो भी नई वीडियो रहेंगी आपको every time updates इसकी मिलती तो चलिए friends शुरू करते हैं इस वीडियो को और हाँ main important चीज़ ये है कि अगर आपको इस जॉब की requirement नहीं है ठीके तो आप सिर्फ ये एक काम कर सकते हैं कि इस वीडियो को अपने उन दोस्तों के साथ और उन जुरुत मंदों के साथ शेयर करिएगा जिने इस जॉब की ज साथ से match होती है यानि any degree या intermediate अगर वो पास हैं तो वो ये जॉब आसाने से कर सकते हैं तो चलिए दोस्तों इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा और मैं इस jobs की जो जो भी requirement रहेगी मैं आपको अभी बताता हूं तो इस जॉब में आपको जो ब्रांचेस मिले हैं वो ब्रांचेस हैं हैटक सिटी माधवपूर गच्ची बॉली फैनांशल डिस्टिक नानक राम गुड़ा बल्ला गुड़ा तोली चोकी यहां के ICC बैंक में ये requirement है ठीक है यहां के जो जो मैंने अभी आपको जो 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 नाम लि requirement है जहां पर salary जो मिलेगी आपको up to 14 to 15,000 रुपीज salary मिलेगी ESIPF के सांथ में ठीक है ESIPF भी अवरी मन्त आपको कटेगा और मैं समझता हूँ इसमें आपको take home 11,000 रुपीज take home salary आएगी 14 to 15,000 आपकी salary रहेगी ESIPF डिडेक्ट होने के बाद में आपको 11,000 रुपीज तक आपको take home salary आएगी और हाँ दोस्तों इसमें आपको ऐसा नहीं है कि बाइक must है करेके बाइक अगर रहेगी तो भी बेटर है अगर ना रहेगी तो भी आपको कोई tension लेने की जरूरत नहीं है इसमें आपको salary के साथ special incentive भी मिलेंगे जो भी आप काम करेंगे उसके हिसाब से आपको incentive भी आता रहेगा और मैं समझता हूँ अगर आप खाबिल है आप अगर काम अच्छी तरह के से करते हैं बागू भी करने वाले हैं तो आपको 11,000 ही नहीं बलके मैं समझता हूँ 15,000 20,000 तक भी आप every month salary उठा सकते हैं ठीक है हमने जब यह requirement देखी है तो इसमें जो है first तो qualification का intermediate और degree है और position है sales executive position है और इसमें जो है आपको timing जो रहेगी 8 hours daily रहेगी ठीक है morning 10 to 6 रहेगा नॉर्मली तो बट अगर आप शार्प 9 o'clock भी जो है न अगर office पर रहेंगे तो that's better for you ठीक है 8 hours के आपको requirement रहेगी और अगर मैं documents बताओं तो documents आपको pancard और आधर card आपका होना must है ठीक है आप जबी भी जो है इंटर्वी को लिए यहां पर जाएंगे तो आपका आधर card और pancard साथ में ले जाएं ठीक है ताके जो है ना interview company आपको training भी देगी 10 days खुद वह company training देगी और बहुत अच्छी बात इसमें यह है कि उस 10 days का salary भी वह company आपको देगी means training के कोई आपको direction नहीं रहेगा इसमें जो है आपको 10 days का भी जो है ना salary काउंटी में रहेगा वो 10 days training में रहेंगे आप अंटे ट्रेनिंग प्रेड में रहेंगे ठीक है और अगर languages में देखेंगे तो अगर आपको English आती है या Telugu आती है और मैं समझता हूँ आप इस job को अगर eligible हैं करने के लिए तो आपको मैं नीचे description में contact person manager का number और उनका नाम mention कर दूँगा आप जो है उनसे direct call करेंगे interview time इसकी तरफ से बात कर लिजेगा और अगर आपको लगता है कि यह job आप के हिसाब की नहीं है या आप समझते हैं कि किसी और अपने friends के लिए job suitable है तो उनसे यह वीडियो को जरूर शेर करिए ताके उनको job मिल सके आसानी से और हमारे इस चैनल को subscribe करना ना भोले और bell icon प् लेकर आता रहूं तैंक यू